प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गुरुवार को पश्चिम बंगाल की विश्व भारती यूनिवर्सिटी के शताब्दी समारोह को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए संबोधित किया। उन्होंने कहा कि विश्व भारती के लिए गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर का विजन आत्मनिर्भर भारत का भी सार है। मोदी जी ने इस मौके पर गुजरात और बंगाल का साड़ी कनेक्शन भी बताया। आपको बता दें कि 34 मिनट के भाषण में मोदी जी ने कहा कि इस संस्था को इस ऊंचाई पर पहुँचाने वाले हर व्यक्ति को मैं आदर पूर्वक नमन करता हूँ, उनका अभिनंदन करता हूँ। भारत आज इंटरनेशनल सोलर अलायंस के माध्यम से पर्यावरण संरक्षण में अहम भूमिका निभा रहा है। भारत इकलौता देश है जो पेरिस एकॉर्ड के तहत सही मार्ग पर आगे बढ़ रहा है। स्वतंत्रता आंदोलनों की नींव बहुत पहले रखी गई थी। आज़ादी के आंदोलन को पहले से चले आ रहे कई आंदोलनों से ऊर्जा मिली। भक्ति युग में भारत के हर क्षेत्र में संतों, महंतों की देश की चेतना के लिए अविराम प्रयास किया। वेद से विवेकानंद तक भारत के चिंतन की धारा गुरुदेव के राष्ट्रवाद के चिंतन में भी मुखर थी और ये धारा अंतर्मुखी नहीं थी। वो भारत को विश्व के अन्य देशों से अलग रखने वाली नहीं थी। उनका विजन था कि जो भारत में सर्वश्रेष्ठ है उससे विश्व को लाभ हो और जो दुनिया में अच्छा है भारत उससे भी सीखे। आपके विश्वविद्यालय का नाम ही देखिए, विश्व भारती। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि गुजरात की बेटी भी गुरुदेव के घर बहू बनकर आई थी। सत्येंद्रनाथ टैगोर की पत्नी ज्ञानदा नंदिनी जब अहमदाबाद में रहती थी तब उन्होंने देखा कि वहाँ महिलाएँ साड़ी का पल्लू दाईं ओर रखती थी। इससे काम करने में परेशानी होती थी। उन्होंने सलाह दी कि बाएँ कंधे पर पल्लू रखें तो काम करने में आसानी होगी। ये परंपरा तब से ही वहाँ चल रही है। बताते चले कि 1921 में गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा स्थापित विश्व भारती देश की सबसे पुरानी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। मई उन्नीस सौ इक्यावन में इसे एक केंद्रीय विश्वविद्यालय और इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस घोषित किया गया था। 19 अक्टूबर को मोदी ने मैसूर यूनिवर्सिटी के शताब्दी दीक्षांत समारोह में हिस्सा लिया। 1916 में बनी इस यूनिवर्सिटी के कार्यक्रम में मोदी जी ने युवाओं को शिक्षा और दीक्षा का सही मतलब समझाया था। वहीं कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी नहीं पहुँची, जिस पर भी चर्चाओं का बाजार गर्म रहा। Science and technology minister Bratya Basu ने कहा कि ममता बनर्जी प्रदेश की मुख्यमंत्री हैं, ऑफिशियल प्रोटोकॉल के तहत उन्हें कार्यक्रम में बुलाया जाना चाहिए था। यूनिवर्सिटी अथॉरिटी ने इस बारे में हमसे कोई बात नहीं की। क्या मुख्यमंत्री से इस तरह का बर्ताव किया जाना चाहिए? इस बीच ममता बनर्जी ने सोशल मीडिया पर लिखा कि शांति निकेतन में टैगोर के विजन और फिलॉसफी को बचा कर रखा जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि विश्व भारती विश्वविद्यालय 100 साल का हो गया है। शिक्षा का यह मंदिर रविंद्रनाथ टैगोर का सबसे बड़ा प्रयोग था।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.